सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study City GK को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Study City GK के अंदर। दोस्तों आज हम करने वाले हैं full form for HSSC। HSSC के एग्जाम्स के लिए दोस्तों full form करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आजकल फुल फॉर्म्स काफ़ी क्वेश्चंस इससे रिलेटेड पूछे जाने लग गए हैं HSSC के अंदर। तो दोस्तों इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हम आज करने वाले हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से करेंगे दोस्तों। आप वीडियो को एंड तक देखें और अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक भी कर देना वीडियो को और शेयर भी कर देना। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यहाँ से है दोस्तों एब्रीवेशन। एब्रीवेशन समझते हैं दोस्तों, शॉर्ट फॉर्म में उसको क्या कहा जाता है और full form उसकी क्या होती है, ठीक है। तो समझते हैं यहाँ से पहला जो हमारा है हैफेड। हैफेड को full form जो है दोस्तों वो है Haryana state cooperative supply and marketing federation, ठीक है दोस्तों। चलते आगे। आगे है HALRIS, ठीक है। इसका जो full form है दोस्तों वो हो जाएगा Haryana land record information system, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। आगे है हरेडा, HAREDA, इसका जो full form है दोस्तों Haryana renewable energy development agency, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे हैरिस, HARIS, ठीक है दोस्तों। इसकी जो full form हो जाएगी वो हो जाएगी हरियाणा रजिस्ट्री इंफॉर्मेशन सिस्टम, ठीक है दोस्तों। चलते हैं आगे। आगे दोस्तों DHBVNL, इसकी जो full form है दोस्तों वो हो जाएगी दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड, ठीक है दोस्तों। आगे है HARSAC, इसका जो full form हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हरियाणा स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ठीक है दोस्तों। आगे हेरा, HERA, इसकी full form हो जाएगी दोस्तों हरियाणा इलेक्ट्रिसिटी रिफॉर्म एक्ट उन्नीस सौ सत्तानवे है दोस्तों ये, ठीक है। सेवन नहीं आएगा लास्ट में, उन्नीस सौ सत्तानवे है ओनली। आगे चलते हैं। आगे है HERC, इसकी full form हो जाएगी दोस्तों हरियाणा इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। आगे है HFDC, HFDC का जो full form है दोस्तों हो जाएगा हरियाणा फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। आगे है हिप्पा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, HIPA, इसकी जो full form है दोस्तों वो हो जाएगी Haryana institute of public administration. दोस्तों आपको मैं बता दूं ये जो full form हम कर रहे हैं इनमें से काफ़ी एग्जाम्स में आ भी चुकी हैं, ठीक है, प्रीवियस एग्जाम में आ भी चुकी हैं दोस्तों इन सभी में से ही, तो इन सभी को अच्छे से आप याद कर लेना दोस्तों।
आगे है H L R D C, इसकी जो full form हो जाएगी दोस्तों Haryana land reclamations and development corporation. ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं H H G I S, इसका जो मतलब है दोस्तों full form हो जाएगी हैपनिंग हरियाणा। ठीक है, happening Haryana global investor summit. आगे चलते हैं, आगे है H P G C L. H P G C L की जो फॉर्म हो जाएगी दोस्तों वो हो जाएगी Haryana power generation corporation limited. ठीक है, आगे चलते हैं, आगे है एच पी पी सी, इसकी full form हो जाएगी हरियाणा पावर परचेज सेंटर। इसके आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है एच पी एस सी। दोस्तों सभी लोगों को लगभग मालूम होगा, लेकिन किसी लोग को जिसको मालूम नहीं हो तो उसको पता लग जाए, इसलिए हमने ये भी डाला है दोस्तों, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन। आगे चलते हैं, आगे है H R D F A, इसका full form हो जाएगा दोस्तों Haryana rural development fund administrations board. आगे चलते हैं, आगे है एच एस डी सी, इसकी full form हो जाएगी दोस्तों हरियाणा सीड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। आगे चलते हैं, आगे है H S A M B, इसकी जो full form हो जाएगी दोस्तों वो हो जाएगी Haryana state agriculture marketing board. तो दोस्तों ये सारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें हरियाणा का शब्द आता है ना दोस्तों, हरियाणा आता है, वो तो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। और कुछ सेंट्रल भी है हमारे हरियाणा के अंदर, नेशनल लेवल पर भी, उनको भी हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, आगे चलते हैं, H S C A R D B. ठीक है दोस्तों, इसका जो full form हो जाएगा Haryana state cooperative agriculture and rural development bank. आगे चलते हैं, आगे है एच एस डी एम, इसका जो full form हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हरियाणा स्किल डेवलपमेंट मिशन। चलते हैं आगे, आगे है एच एस ई बी, इसकी full form हो जाएगी दोस्तों हरियाणा स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। आगे चलते हैं, आगे है H S I I D C, Haryana state industrial and infrastructure development corporation. ठीक है दोस्तों, चलते हैं आगे। आगे है एच एस एस सी। दोस्तों ये तो आपको सभी को ही मालूम होगा, इसकी full form है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ठीक है दोस्तों, चलते हैं आगे। आगे है एच एस डब्ल्यू सी, इसकी full form हो जाएगी दोस्तों हरियाणा स्टेट वेयरहाउस कॉरपोरेशन। ठीक है, चलते आगे। आगे है एच एस सी ए, ठीक है, H S S C A Haryana state seed certificate agency. ठीक है दोस्तों, चलते हैं आगे। आगे हुडा, HUDA, इसकी full form है हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। आगे है HVPNL, इसकी full form है दोस्तों हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड। चलते हैं आगे। आगे है UHBVNL, इसकी full form है दोस्तों उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड। ठीक है दोस्तों, चलते आगे। आगे है VSDU, इसकी full form दोस्तों विश्वकर्मा स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये अपने हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित है। चलते आगे। आगे है SYL, दोस्तों ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। और इसकी जो full form है ये है सतलुज यमुना लिंक नहर, जिस पर पंजाब और हरियाणा के बीच में विवाद है दोस्तों, सभी को मालूम होगा। चलते हैं आगे। आगे है GOH, गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा। इसी प्रकार से GOI होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ठीक है दोस्तों, आगे है GJU, GJU जो यूनिवर्सिटी होती है ST, उसका फुल नेम है दोस्तों GJUST, Guru Jambheshwar university of science and technology. ठीक है दोस्तों, चलते आगे। आगे है CSSRI, तो दोस्तों ये हो जाएगा central soil salinity research centre. ठीक है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, हरियाणा में स्थित है इसलिए। आगे चलते हैं CIRB, central institute for research on buffaloes. ठीक है दोस्तों, चलते आगे। आगे है CCSAU, इसकी full form है दोस्तों चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। आगे चलते हैं। आगे है BDSUHS, इसकी full form है दोस्तों Bhagat Phool Singh of health and science. आगे चलते हैं। आगे है NBRC, काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों ये, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर। ठीक है दोस्तों, चलते आगे। आगे है नाबार्ड, ठीक है, NABARD, सभी को मालूम है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, national bank for agriculture and rural development. ठीक है, चलते आगे। आगे है MITC, इसकी full form हो जाएगी दोस्तों minor irrigation tubewell corporation of Haryana. आगे है HUDCO, इसका full form है housing and urban development corporation limited. आगे चलते हैं दोस्तों। आगे है NDRI, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सभी को मालूम होगा, हर एग्जाम में लगभग ये क्वेश्चन देखने को मिलता ही है। ठीक है, और इससे रिलेटेड काफ़ी फैक्ट हमने और दूसरी वीडियो के अंदर बता रखे हैं दोस्तों। अभी हमारा सिर्फ मोटो है कि आपको सिर्फ इनकी full form बताया जाए। तो NDRI जो है दोस्तों वो हो जाएगा नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट।
चलते हैं आगे। आगे है एन डी डी बी, ये भी उसी प्रकार का है दोस्तों, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, ठीक है दोस्तों, ये डेवलपमेंट बोर्ड है। आगे है N C R, national capital region, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर हरियाणा के काफ़ी ज़िले शामिल होते हैं तो इसलिए ये भी हरियाणा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे है S E B, state electricity board, ठीक है। एस एल डी सी, इसका मतलब है स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर। आगे है S J V N L, Satluj Jal Vidyut Nigam limited, ठीक है दोस्तों। चलते आगे। आगे है N T P C, national thermal power corporation. आगे चलते हैं। आगे है S T U, state transmission utility, ठीक है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।